वीडियो 8C, चैप्टर 8, डेसिमल, आज हम इस वीडियो 8C में exercise 8.1 के question 3 और question 4 solve परेंगे तो question 3 है, write each of the following as decimals, ठीक, हमको जो questions दिये हैं, इन questions कान से decimals में लिखना है ठीक, तो solve परती है इसको, 7 tenths, 7 tenths में होता है, 7 means होता है, 7 और tenths में होता है, upon में 10 ठीक है, तो 7 tenths इसका means हो गया, कि 0.7, जब भी upon में 1 0 हो, 1 के बाद, तो 1 डेट के बाद पॉंट लाएंगे, जैसी है, 7 के बाद पॉंट के लिए, 2 tenths and 9 tenths, ठीक, तो 2 tenths, तो 2 multiply 10, के लिए, पिलस, 9 tenths, इस tenths में और tenths में डिफरेंस है, यहां एनस है, यहां टी एच एस है, तो 9 tenths, के लिए, तो इसको हम कर सकते हैं, 20 plus, और यह कितना होता है, 0.9, यानि की, 20.9, clear, 14.6, तो यह तो simple है, 14, लिखेंगे आप, 0.6, ठीक, फिर question मत्तरी का D part है, 100 and 2 ones, तो 100, 100, यानि की, 100 and में इस होता है है, पिलस, ठीक है, पिलस, 2 tens, 2 ones, sorry, 2 ones, 2 multiply 1, यानि की, कितना होगे, 100, और 2 अंजा 2, यानि की, 100, 2, ठीक, इस तरह से आपको solve करना है, इसका E part, question मत्तरी का, हमने assignment में दिया है, तो इस पो आपको solve करना है, ठीक, अब हम बात करते हैं, question number 4 की, तो question number 4, वियासान है, ठीक, write each of the following as decimals, तो questions आपको दिये हैं, ये decimal में आपको change करना है, ठीक है, तो करते हैं इसको, 5 upon 10, जब भी आपको किसी भी numbers की निचे, 10, 100, 1000, 10,000 ये दिया है, तो जितने 0 होंगे, जितने 0 होंगे, उतने ही point, इतना ही digit के बाद पहुंच लागे हैं, जैसे यहां, 5 के बाद point, just 5 के बाद यहां point लवा देगे, अगर 2 0 होते, तो 0 लागे point के बाद जैसे आपको बताते हैं, जैसे अगर मान लो, कि अगर हैंपर होते, 5 upon 100, तो हम करते, 5 जीरो, यानिकि, 2 येट होई है, उसके बाद पहुंच लाएंगे, इस तरह से करना है, तो ये कितने हो गया, 3 plus 7 upon 10, यानि 0.7, ठीक, यानिकि, 3 plus 3.7, किलियर, उसके बाद, इसका सी पार्ट है, तो ये भी बहुत सिंपल है, कोशन सिंपल है, ठीक है, आपको एक बार वीडियो देखनी होगी, उसके बाद वीडियो, कोशन स बहुत सिंपल होगी, तो ये कितने हो गया, 260 plus 5, 200 plus 60 plus 5, 1 upon 10, तो मैं इसको कर सकता हूँ, 265 plus, और 1 upon 10 जिस होता है, 0.1, तो इसको मैं कर सकता हूँ, 265.1, किलियर, अच्छा, अब हम इसका D part solve परते हैं, तो D part भी सिंपल है, कितना है, 70 तो ऐसी लिए लिए हम, ठीक, 8 upon 10 है, तो 0.1 एक टर सकते हैं इसको, 8 के बाद 0.1, ठीक है, तो इक दोग है, 70.1, किलियर, उसके बाद हम, 88 upon 10, तो जब भी, अगर, 1, 0 है, तो 1, 8 के बाद point आएंगे, यानकी, 8 के बाद point, ठीक, यह answer है, questions बहुत सिंपल है, ठीक, अच्छा, जब भी आपको mix fraction दिया हूँ, जैसे यह दिया है, तो इसमें क्या करेंगे, इसको पहले, 4 plus 2 upon 10 करेंगे, ठीक है, इसका मींस है, 4 and 2 upon 10, तो 4 plus 2 upon 10, ठीक, किलियर, उसके बाद, 4 और 2 upon 10 मिस होता है, 0.2, तो यह कितना हो गया, 4.2, ठीक, अच्छा, अब हम बात करते हैं, तो जो question 3 upon 2 है, इसमें आपको logic लगाना है, आपको थोड़ा सा mind करिस्टिमाल करना है, दिमाग करिस्टिमाल करना है, ठीक है न, इस 2 को 10 करने के लिए 5 से multiply करने है, जब नीचे करने तो उपर करना होगी, यह नियम होता है, तो 3 5 जा 15 और यह 10, जब भी 1 0 दिया हो, तो पीछे से 1 डेट के बाद करने लाएंगे, इसका answer, ठीक, तो इसके question 4 के पार्ट और हैं, वो मैंने assignment आपको solve कोने की दिये हैं, ठीक है, तो मैं समासता हूँ, आप सब लोग यह questions समझता आएंगे अच्छे से, ठीक है, अब आपके लिए assignment है, तो यह assignment आपको 26 सेतंबर को submit करना है, और आज हम दे रहे हैं इसको submit को, ठीक है, आपके पास एक दिंगा time है, तो question 1 में 2 questions हैं, simple है, question 2 में 4 questions हैं, यह भी अगर आपको इन questions को solve करने में कोई doubt हो, तो आम उसे पूछ सकते हैं, ठीक है?